तो पिछले वीडियो में हमने बताया था कि कैसे आपको एक रिस्पॉन्सिव Blogger थीम डाउनलोड करना है और कैसे आपको Blogger पे लगाना है, इसी का जानकारी मैं पिछले वीडियो में दिया था। तो सबसे पहले उस वीडियो को जाके देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। बाकी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको कि उस थीम को कैसे कस्टमाइज करना है, ठीक है। जैसे कि ये वाला थीम मैं आपको लगा के बताया था पिछले वीडियो में, और इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसे कस्टमाइज करके बताऊँगा। तो कस्टमाइज जो है इसमें करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि आप यहाँ पे ऊपर में देख रहे हो ये चारों Facebook, Twitter, Instagram और पिंटरी, इसको हम रखेंगे जो जो हमें ज़रूरत पड़ेगा उसको, और इसमें लिंक कैसे सेट करेंगे वही जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। बाकी इस साइड बार में जो है आपको करना क्या है कि कैटेगरी यहाँ पे लगाना है, ठीक है। तो कैसे लगाना है इसी का जानकारी देने वाला हूँ। और बाकी जो है यहाँ पे नीचे अब आपको आना है, तो यहाँ पे जो है अब करना क्या है कि जैसे कि ये वाला जो देख रहे हो पावर बाय Blogger, तो इसे हमें डिलीट कर देना है, ठीक है। तो डिलीट कर देंगे। बाकी फिर जो है नीचे की ओर आओगे तो आपको जो है बहुत ही सारा जो है सेटिंग करना होता है। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है ये Facebook, ठीक है। तो Facebook को यहाँ से हटा देना है हमें, और बाकी यहाँ पे जो है सोशल पुलिंग है, तो इसमें जो जो ज़रूरत पड़ेगा उसको हम रखेंगे। बाकी यहाँ पे जो है क्या करेंगे, बेफालतू का जो होगा उसे हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कस्टमाइज करने वाले हैं, और बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है इसे कस्टमाइज करना। जब ये कस्टमाइज हो जाएगा तो ये बहुत ही अच्छा दिखेगा, ठीक है, जो कि ये रिस्पॉन्सिव थीम है। तो चलिए कैसे इसको करना है, तो इसके लिए आपको जो है इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना है, तभी आपको सही प्रकार से जानकारी मिल पाएगा। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को Like कर देना। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो इसके लिए हम करेंगे क्या कि इसको कर देंगे बैक, और बैक करने के बाद जो है यहाँ पे इस प्रकार का जो है हमारे सामने पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि इसको डेस्कटॉप साइड में करना है, ठीक है। तो डेस्कटॉप साइड में जो है करने के लिए आपको ये तीन लाइन पे क्लिक कर देना होगा। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद नीचे की ओर आपको आना है, और यहाँ पे आपको जो है डेस्कटॉप साइड जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक होने के बाद ये डेस्कटॉप साइड हो चुका है। तो अब मैं आपको सही से समझाऊंगा। तो इसके लिए जो है हमें करना क्या होगा कि लैपटॉप के स्क्रीन पे चलना होगा, ठीक है। तो चलिए,
तो डेस्कटॉप साइड पे क्लिक करने के बाद ये जो है इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, जैसे कि अभी आपको लैपटॉप पे दिख रहा है। तो मैं अभी जो है लैपटॉप पे आ चुका हूँ, ठीक है। तो आपको जो है करना क्या है कि डेस्कटॉप साइड में ही करना है कस्टमाइज, क्योंकि मैं आपको जो है डेस्कटॉप साइड में ही बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसमें करता क्या हूँ कि इसमें जो है अपने थीम को ओपन करके देख लेता हूँ कि ये जो है हमारे वेबसाइट का लुक दिखता कैसा है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे व्यू your blog पे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
तो ये थीम जो है इस प्रकार से दिखता है लैपटॉप में, ठीक है। बाकी आपने तो देख ही लिया मोबाइल के अंदर में कैसा दिखता है। तो यहाँ पे हम करने वाले हैं इसे कस्टमाइज, ठीक है। तो कैसे करना है कस्टमाइज, चलिए मैं अब आपको बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो जैसे कि यहाँ पे हम करेंगे क्या कि यहाँ पे कस्टमाइज जो हम करेंगे तो किसका करेंगे, कैसे करेंगे, वो मैं अभी आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है आपको ये चार जो है आपको दिख रहा आइकॉन, इसमें हम लिंक सेट करेंगे। बाकी इसमें जो है जिस जिसको हमें रखना होगा उसको डिलीट करेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पे जो है ये सर्च बार आपको दिख रहा है, तो इस सर्च बार को हम हटा देंगे और इसके नीचे जो आप देख रहे हो इसको भी हम हटा देंगे, ठीक है। हटा इसलिए देंगे क्योंकि ये जो है हमारे कोई काम का है नहीं। अब बाकी यहाँ पे सर्च का आइकॉन है तो इस हमें तो हमें जो है इसे सर्च बार का कोई काम नहीं होगा, तो इसको भी हमें डिलीट कर देना होगा। बाकी उसके बाद अगर हमें इसको डिलीट कर देना है तो कर सकते हैं, कोई इसको भी हम डिलीट कर देंगे क्योंकि जो है हमें इसका कोई काम ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि हमें जो है बाकी नीचे रिसेंट पोस्ट जो दिख रहा है इसका काम है। और बाकी जो है आपको यहाँ पे करना क्या है कि कैटेगरी जो होता है उसे सेट करना है, ठीक है। तो कैटेगरी कैसे सेट करते हैं वो भी चीज़ मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक। बाकी उसके बाद जो है नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है। तो इसको हमें हटा देना है या रखना है वो चीज़ मैं अभी आपको बता देने वाला हूँ। बाकी उसके बाद जो है नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पे कि कि यहाँ पे जो है Facebook का आइकॉन है, ठीक है, और Facebook का यहाँ पे एड दिख रहा है, ठीक है। तो इसको हम हटा देंगे। बाकी सोशल पुलिंग है, इसमें हमें जो रखना होगा उसको रखेंगे, उस पर लिंक सेट करेंगे ताकि क्लिक करेगा तो वो यूज़र जो है आपके Facebook पे चला जाए, आपके Twitter पे चला जाए, ठीक है। और बाकी यहाँ पे Youtube का है आइकॉन, तो Youtube का भी लिंक सेट करेंगे और बाकी जिसको हमें नहीं रखना होगा उसे हम डिलीट कर देंगे। यहाँ पे जो है बाकी उसके बाद जो है नीचे की ओर आओगे तो बहुत ही सारा कस्टमाइज है जो कि आपको करना है, ठीक। तो इसके लिए जो है हमें करना क्या होगा कि Blogger के जो ये पेज है इसको ओपन करना होगा और यहाँ पे जो है लेआउट पे क्लिक कर देना होगा हमें। लेआउट पे क्लिक करने के बाद ये जो है हमारा लेआउट है, ठीक है, और लेआउट इसे हम कहते हैं, ठीक है। तो इसी में से जो है हम क्या करेंगे कि हटाएंगे जिसको हमें हटाना होगा। तो सबसे पहले जो है हम करेंगे क्या, यहाँ पे अपने थीम को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये जो है क्या है कि Facebook है, Twitter है, Instagram है, ठीक है। तो इसमें जो है हम तीनों को रखेंगे, Facebook, Twitter और Instagram को। बाकी यहाँ पे जो ये पिंटरी है इसे हम डिलीट कर देंगे या नहीं तो इस चारों को रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इस साइड में होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट को रखेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि होम है, फ्यूचर है, मेगा मेन्यू है, लाइव Blogger है, यहाँ पे जो है इसे हम हटाएंगे और यहाँ पे सेटिंग करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, लेआउट में जाना होगा और लेआउट में जाने के बाद जो है हमें करना क्या होगा, नीचे की ओर आना होगा यहाँ पे। और उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेन मेनू है, ठीक है। तो मेन मेन्यू पे हमें क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे अब हमें करना क्या है कि देखिए यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले जो जो यहाँ पे है उसे डिलीट कर देना है, ठीक है। तो हम जो है करेंगे क्या, इसको डिलीट करते जाएंगे, ठीक है, डिलीट करते जाएंगे इसे। बाकी सभी को यहाँ पे डिलीट कर देना है, ठीक है, सभी को डिलीट कर देना है। तो ये डिलीट हो गया। बाकी जो है यहाँ पे करना क्या है कि हमें कैटेगरी देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे कैटेगरी में दे देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे कैटेगरी जो रहेगा हमारा, तो Blogger टिप, क्योंकि मैं अपने चैनल पे इसी प्रकार का वीडियो अपलोड करता हूँ, ठीक है। तो Blogger टिप, तो यहाँ पे जो है मैंने Blogger टिप्स लिख दिया और उसके बाद करूँगा क्या कि यहाँ पे जो है ऐड लिंक पे क्लिक कर देंगे। बाकी बाद में जो है हम यहाँ पे लिंक सेट करेंगे। बाकी जो है हमें जो जो कैटेगरी यहाँ पे देना है वो कैटेगरी का नाम हमें सबसे पहले लिख के रख लेना है, ठीक है। और उसके बाद जो हमें करना क्या है कि Youtube टिप्स, तो हमने जो है यहाँ पे लिख दिया Youtube टिप्स और फिर यहाँ पे ऐड लिंक पे क्लिक कर देंगे, ये नीचे की ओर आ जाएगा। फिर फिर उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे अर्निंग ऐप, ठीक है, अर्निंग ऐप लिखना है। तो ये चीज़ हो गया। अब यहाँ पे करना क्या है कि ऐड लिंक पे हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे ऐड लिंक पे क्लिक कर देता हूँ और ये जो है हुआ क्या कि ये आ गया, ठीक है, यहाँ पे यानी अर्निंग ऐप, Youtube टिप्स और Blogger टिप्स। और बाकी यहाँ पे करता क्या हूँ कि सेव पे क्लिक कर देता हूँ। बाकी यहाँ पे एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे पाँच छः कैटेगरी आप दे सकते हो। बाकी यहाँ पे यहाँ बाकी यहाँ पे मैंने तीन ही कैटेगरी दिया है, तो आप जो है छः सात कैटेगरी दे सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे करना क्या है कि सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद ये जो है सेव हो गया, ठीक है। अब जो है जाके हम देखते हैं अपने Blogger पे और यहाँ पे करेंगे इसे रिफ्रेश। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है अर्निंग ऐप है, Youtube टिप्स है और Blogger टिप्स है, ठीक है। अब इसमें जो है आपको हम बाद में बताएंगे कि कैसे इसमें लिंक सेट करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या कि ये जो साइड बार में देख रहे हो यहाँ पे सर्च बार है, तो इसको हम हटा देंगे और यहाँ पे जो है पावर बाय Blogger को भी हटा देंगे। बाकी ये जो बीच में आप देख रहे हो इसे भी हमें हटा देना है, क्योंकि ये चीज़ अच्छा लग नहीं रहा है, ठीक है। ये रहे या ना रहे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो चलिए इसको कैसे हटाना है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे हम फिर जाएंगे लेआउट पे और लेआउट पे जाने के बाद हम करेंगे क्या कि यहाँ पे जो है सबसे पहले ये जो देख रहे हो हॉट पोस्ट, ठीक है, इसी पे हमें नीचे क्लिक करना है। तो तीन गो जो पोस्ट दिख रहा था वो हट जाएगा यहाँ से, ठीक है।
तो ये चीज़ जो है ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ पे क्या करना है कि show H T M L JavaScript लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद इसे जो है हमें सेव कर देना है, ठीक है। तो वो चीज़ दिखेगा ही नहीं। और यहाँ पे आपको करना क्या है, एक काम और अभी मैं ओपन करके दिखाऊंगा मैं आपको। तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि ये जो है साइड बार है, ठीक है। तो चलिए मैं अभी ओपन करके ही दिखा देता हूँ और इसे फिर से हम करेंगे रिफ्रेश। तो रिफ्रेश होने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो तीन पोस्ट जो आ रहा था हॉट पोस्ट, वो जो है हट चुका है। अब यहाँ पे जो है रिसेंट पोस्ट लिख के आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अब मैं आपको बताऊंगा साइड बार, ठीक है, साइड बार में कैसे कस्टमाइज़ करते हैं। तो ये साइड बार जो देख रहे हो सर्च this blog, इसे जो है हमें हटाना है और नीचे जो है पावर बाय Blogger को भी इसे हटा देना है। तो इसे हटाने के लिए अब हमें करना क्या होगा कि हमें जो है फिर से लेआउट पे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं लेआउट पे चला जाता हूँ और यहाँ पे जो है आ चुका हूँ। तो यहाँ पे जो है अब आपको करना क्या है कि जैसे कि हमने जो है किया क्या था, इसमें हॉट पोस्ट को मैंने इसमें हटाया था, तो इस हॉट पोस्ट को फिर से ओपन करना है। और उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे शो एच टी एम एल पे क्लिक करके इसे शो नहीं करना है, ठीक है। इसको सीधा रिमूव कर देना है, ठीक है। तो रिमूव पे हम क्लिक कर देंगे और फिर से यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है रिमूव हो चुका है। अब जो है मैं आपको बताता हूँ कि ये जो साइड बार है, तो यहाँ पे सर्च बार को और यहाँ पे पावर बाय Blogger को कैसे हटाना है। तो फिर से हमें लेआउट पे जाना पड़ेगा। लेआउट पे आने के बाद जो है ये साइड बार है, ठीक है, और ये जो है आपका मैन है, मैन पोस्ट है, ठीक है, और ये साइड बार है। तो साइड बार में जो है हमें करना क्या होगा कि यहाँ पे लिख के आ रहा है सर्च this blog, ठीक है। तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद इसे भी जो है हमें रिमूव, इसे भी हमें जो है रिमूव कर देना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये जो है रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पे दो दिख जाता है एडसेंस, ठीक है, तो इसे हमें रहने देना है। और फिर उसके बाद ब्लॉग आर्चीव पे हमें क्लिक कर देना है और इसको भी हमें डिलीट कर देना है, ठीक है, मतलब रिमूव कर देना है। तो यहाँ पे ओके पे हम क्लिक करेंगे और ये जो है रिमूव हो जाएगा। बाकी उसके बाद जो है यहाँ पे नीचे की और जो है आपको दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमने डिलीट कर दिया। अब फिर से जो है एक बार ओपन करके देख लेता हूँ थीम को और हम यहाँ पे करेंगे रिफ्रेश फिर से। तो ये जो है रिफ्रेश हो चुका है। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या कि ये जो है पावर बाय Blogger रह चुका है, ठीक है। तो इससे हम डिलीट करेंगे फिर से लेआउट पे जाके।
तो यहाँ पे जो है करेंगे क्या कि ये जो दिख रहा है एट्रीब्यूशन, ठीक है, इस पे हमें क्लिक कर देना है। ये साइड बार में आपको मिलेगा। तो वो जो पावर बाय Blogger है वो हट जाएगा और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे फिर से रिमूव करने के लिए। और ये जो थीम जो है ना भाई कसम से बड़ा गजब का लगता है, ठीक है, जब इसका आप कस्टमाइज कर लोगे तो, ठीक है। तो कैसे कस्टमाइज हो रहा है वो चीज़ पहले आप देख लो और सीख लो, ठीक है। ज़िंदगी में बार बार आपको सीखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, अगर आप एक बार सीख लेते हो तो आपको हमेशा याद रहेगा। तो यहाँ पे फिर से जो है हम करेंगे क्या कि थीम को ओपन करेंगे और उससे और देखेंगे ये कि हटा है कि नहीं हटा है। तो हमने जो है हटा दिया है, अब इसे हम रिफ्रेश करेंगे। तो जैसे कि यहाँ से आप देख रहे हो कि ये जो है हट चुका है पावर बाय Blogger. अब जो है हम करेंगे क्या कि इस अब जो है हम करेंगे क्या कि नीचे की ओर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको दिख रहा है कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है, इसे भी हम डिलीट करेंगे और इसको जो है हम दूसरा जगह पे लगाएंगे, ठीक है। तो कैसे क्या करना है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। बाकी जो है उसके बाद नीचे की ओर जब आप आओगे तो ये जो है Facebook का ऐड जो दिख रहा है इसे भी हम डिलीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए हमें जो है लेआउट पे फिर से जाना होगा। तो ये जो है मैं लेआउट पे आ चुका हूँ, ठीक है। अब लेआउट पे आने के बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे आपको जो दिख रहा है कॉन्टैक्ट फॉर्म, इस पे हमें क्लिक कर देना है और इसे जो है हमें डिलीट कर देना है, यानी रिमूव कर देना है। तो रिमूव करने के लिए यहाँ पे फिर से जो है रिमूव पे क्लिक करने के बाद उसके बाद जो है ओके पे क्लिक करना है और ये जो है रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है अब आपको करना क्या है कि ये जो दिख रहा है अबाउट, ठीक है, अबाउट मी, तो इसे भी हमें डिलीट कर देना है क्योंकि हमें इसे नहीं रखना है, क्योंकि बहुत ही सारे वेबसाइट होते हैं जो कि ये चीज़ नहीं रखते हैं, ठीक है, अबाउट मी जो लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको हम करेंगे क्या कि रिमूव, रिमूव करेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे तो ये जो है हो चुका है, ठीक है। अब उसके बाद जो है हम करेंगे क्या यहाँ पे कि बस सेम टू सेम सबको अब रखना है। अब फिर से जो है हमें थीम को ओपन करना है, ठीक है। तो चलिए मैं थीम को ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद जो है हम करेंगे क्या, इसे रिफ्रेश करेंगे फिर से। तो ये जो है रिफ्रेश हो चुका है, ठीक है। बाकी जो है अब यहाँ पे दिख जाता है क्या कि यहाँ पे सोशल पुलिंग, ठीक है, सोशल पुलिंग जिसे हम सोशल पुलिंग यहाँ पे बोलते हैं। तो इसमें जो है हमें करना क्या है कि जिसको जिसको हमें रखना है उसे हम रखेंगे, बाकी को हम यहाँ पे डिलीट कर देंगे। तो हम यहाँ पे जो रखेंगे, किसको रखेंगे कि यहाँ पे जो है Facebook, ठीक है, उसके बाद Twitter, उसके बाद Instagram और उसके बाद व्हाट्सअप, ठीक है। बाकी Youtube को हमें नहीं रखना है क्योंकि Youtube पे तो व्यूवर्स वैसे ही आ जाते हैं। तो यहाँ पे जो है हम बाकी को डिलीट करेंगे और जिसको रखना है उसे हम रखेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेआउट पे जाना पड़ेगा और लेआउट पे जाने से पहले यहाँ पे आप जो देख रहे हो Facebook, ठीक है, तो ये अभी जो है डिलीट नहीं हुआ तो इसे हम डिलीट करेंगे। तो चलिए Facebook को डिलीट करते हैं लेआउट पे जाके। तो लेआउट पे जो है मैं आ चुका हूँ और ये चीज़ जो है साइड बार में दिखता है हमारे साइड बार में। तो यहाँ पे जो है साइड बार है और बाकी जो है यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि ये जो देख रहे हो फ्यूचर पोस्ट, ठीक है, तो फ्यूचर पोस्ट को भी आपको हटा देना है क्योंकि फ्यूचर पोस्ट जो होता है ना, यहाँ पे आप अपने वेबसाइट के बारे में कुछ वहाँ पे बता सकते हो फ्यूचर पोस्ट लगा के, ठीक है। तो इसे चलो रहने देते हैं, ठीक है। बाकी ये फ्यूचर पोस्ट जो होता है जो आप अपने वेबसाइट पे डालते हो तो वो यहाँ पे भी दिखेगा और उसके बाद जो है यहाँ पे भी दिखेगा फ्यूचर में, ठीक है। तो फ्यूचर पोस्ट को रखने से ये फ़ायदा होता है कि अलग से आप अपने वेबसाइट पे अपने वेबसाइट के बारे में अगर कुछ समझाना चाहते हो तो उसके लिए रख उसके लिए रखा जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए इसे अभी आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, जब आप इसमें पुराना हो जाओगे तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि फ्यूचर पोस्ट होता क्या है। बाकी फ़िलहाल हम इसे जो है डिलीट करेंगे फ्यूचर पोस्ट को। और चलिए तो हम लेआउट को ओपन करते हैं। लेआउट पे लेआउट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है हमें करना क्या है कि साइड बार में जो है हमें यहाँ साइड बार में हमें यहाँ पे दिख जाता है फ्यूचर पोस्ट ये वाला, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पे जो है आप देख सकते हो, तो यहाँ पे आप अपने फ्यूचर पोस्ट में जो भी ऐड करना चाहते हो उसे ऐड कर सकते हो। मगर यहाँ पे हमें करना क्या है कि इसे रिमूव कर देना है। तो रिमूव पे हमें क्लिक करना है और फिर से यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो ये जो है रिमूव हो चुका है। बाकी उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे जो है सोशल पुलिंग है, ठीक है। तो सोशल पुलिंग पे हमें क्लिक कर देना है पेंसिल के आइकॉन पे फिर से। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे हम करेंगे क्या, जिसको हमें रखना है उसको रखेंगे, बाकी को डिलीट करेंगे। तो यहाँ पे जो है हमें करना क्या होगा कि Youtube को सबसे पहले डिलीट कर देना होगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ क्योंकि Youtube पे हमारे वैसी व्यूअर्स आ जाते हैं। तो यहाँ पे बाकी जो है ये बीके है, बीके को हम डिलीट करेंगे। तो चलिए मैं डिलीट कर देता हूँ। जो उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, रेडिट को भी डिलीट कर देंगे।
और उसके बाद जो है यहाँ पे बाकी उसके बाद हम करेंगे क्या यहाँ पे कि व्हाट्सअप को भी डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो व्हाट्सअप को डिलीट कर देंगे तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब हमारा पोस्ट अगर कोई शेयर करेगा ना तो वहाँ पे होता क्या है कि व्हाट्सअप का आइकॉन आ जाता है और आपके पोस्ट को व्हाट्सअप पे भी शेयर कर पाएगा। बाकी तो ये सोशल पुलिंग है, यहाँ पे आप जो है चार पाँच जो भी रखना चाहते हो रख सकते हो। तो बाकी यहाँ पे जो है Facebook का जो है लगाना बहुत ज़रूरी होता है, Twitter का लगाना ज़रूरी होता है, पिंटरेस्ट को लगाना ज़रूरी होता है और Instagram का लगाना ज़रूरी होता है। बाकी इसको जो है आप कस्टमाइज़ कर सकते हो ऊपर ले जाके, ठीक है। तो ये ऊपर की ओर आ गया और बाकी जो है इसको भी जो है आपको ऊपर की साइड ले जाना है, तो ये जो है आ गया। अब बाकी मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये ज़रूरी नहीं है कि चार ही होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप दो भी रख सकते हो, अगर आपके पास दो अकाउंट है Facebook का Instagram का तो सिर्फ वही रख सकते हो। तो ये चीज़ इतना करने के बाद अब आपको करना क्या होता है कि इसके अंदर में जो है इस पर क्लिक करके यहाँ पे जो एडिट है, एडिट पे क्लिक करके इसमें लिंक सेट करना होता है। तो लिंक कैसे सेट करना है वो चीज़ मैं अभी आपको बताऊँगा। बाकी इसे कर देते हैं अभी सेव। तो ये जो है सेव हो चुका है, ठीक है। उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और जो हमने बताया था कि वो जो Facebook है, ये जो Facebook है इसे हमें डिलीट कर देना है, क्योंकि जहाँ से हमने थीम डाउनलोड किया था उसी का ये जो है Facebook का लिंक इसमें डला हुआ है। तो इसको हम करेंगे क्या कि डिलीट कर देंगे। तो चलिए हम इसे जो है लेआउट पे जाके डिलीट करते हैं। तो यहाँ पे जो है हम आ चुके हैं और ये साइड बार में है, तो साइड बार में यहाँ पे दिख रहा है Facebook, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे इस प्रकार का ये पेज ओपन हो गया। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि रिमूव पे हमें क्लिक कर देना है। रिमूव पे क्लिक करने के बाद ये जो है ओके का बटन है, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो ये जो है हट चुका है, ठीक है। हटने के बाद यहाँ पे जो है अब आपको बताता हूँ एक दो चीज़ और भी है जिसको हमें डिलीट कर देना है। तो सबसे पहले थीम पे हम जो है आ चुके हैं और इसको करेंगे एक बार रिफ्रेश, ठीक है। रिफ्रेश करके देखते हैं कि वो जो Facebook है बाकी चीज़ को मैंने डिलीट किया वो चीज़ डिलीट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इसको कर देते हैं रिफ्रेश। रिफ्रेश होने के बाद जो है यहाँ पे होता क्या है कि ये जो है चार आइकॉन है, Facebook, Twitter और Instagram और पिंटरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमने सोशल पुलिंग में जो है चार ही रखा है, Twitter, पिंटरेस्ट और Facebook और Instagram, ठीक है। बाकी आप जो Instagram को सबसे पहले नंबर पे लगा सकते हो या दूसरे नंबर पे लगा सकते हो, ये चीज़ आपको तय करना है, ठीक है। तो कैसे करना है वो चीज़ मैं आपको बता दिया हूँ। अब जो है इसमें हम लिंक सेट करेंगे वो भी चीज़ आपको बताएंगे। बाकी यहाँ पे जो है फॉलो बाय ईमेल है, अगर आपके वेबसाइट पर कोई भी आता है तो यूज़र यहाँ पे जो है ईमेल डाल के आपको Subscribe कर सकते हैं, आपके वेबसाइट को Subscribe कर सकते हैं, ठीक है। बाकी उसके बाद जो है यहाँ पे होता क्या है कि नीचे जो है पॉपुलर पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद जो है नीचे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे Subscribe यूज़ है, ठीक है। तो जिसका ये थीम है उसी का ये जो है ऐड लगा हुआ है, तो इस ऐड को हमें हटा देना है, ठीक है। तो ये जो है Subscribe यूज़ है, तो इसे जो है हमें करना क्या है कि लेआउट पे जाना है इसको हटाने के लिए।
और लेआउट पे हम आ चुके हैं और साइड बार में ये जो दिख जाता है Subscribe यू से, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो क्लिक होने के बाद इस प्रकार से जो है पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे करना क्या है कि इसे रिमूव कर देना है हमें। तो रिमूव पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो ये जो है रिमूव हो जाता है, ठीक है। तो रिमूव हो चुका है। अब यहाँ पे जो है पॉपुलर पोस्ट, ठीक है, तो उसको करना क्या है, चलिए मैं सबसे पहले थीम को ओपन कर लेता हूँ। तो ये जो है नीचे जो है ये हट चुका है और इसे हम एक बार कर लेंगे रिफ्रेश। तो रिफ्रेश होने के बाद ये जो देख सकते हो आपकी इस तरीके का जो है हमारा थीम दिखता है। और उसके बाद नीचे जाके देखते हैं कि क्या क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है साइड बार में फॉलो बाय ईमेल है और उसके बाद जो है सोशल पुलिंग है और उसके बाद और उसके बाद नीचे जो है पॉपुलर पोस्ट है, ठीक है। तो पॉपुलर पोस्ट जो है उस तो पॉपुलर पोस्ट जो है इसको हम कस्टमाइज करेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें अब करना क्या क्या है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको दिख जाता है, ठीक है, नीचे रिसेंट पोस्ट, ठीक है। उसके बाद जो है कैटेगरी यहाँ पे आपको लगाना है कैटेगरी। उसके बाद यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या कि जो कॉन्टैक्ट फॉर्म को हमने डिलीट किया था उसे जो है हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम करते क्या है कि इसे, तो इसके लिए हमें जो है करना क्या होगा कि लेआउट पे जाना होगा और लेआउट पे आने के बाद जो है हमें करना क्या होगा कि एक बार जो है पॉपुलर पोस्ट पे हमें क्लिक करना, क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे हमें करना क्या है कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है तीन, ठीक है, तो तीन पे हमें क्लिक कर देना है और तीन से हमें कर देना है पाँच, ठीक है। तो हमारा जो पॉपुलर पोस्ट है वो पाँच दिखेगा और उसके बाद इतना करने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो एक बार जो है हमें फिर से थीम पे जाना होगा और थीम पे आने के बाद जो है हम देख लेते हैं कि जो हमारा पॉपुलर पोस्ट है वो पाँच दिखता है कि नहीं है। तो इसके लिए हम रिफ्रेश फिर से करेंगे। तो ये जो है रिफ्रेश हो चुका है। अब जो है हम देख लेते हैं कि वो पाँच जो है दिखता है कि नहीं दिखता है। तो यहाँ पे जो है तीन दिखता था, तो यहाँ पे जो है अब एक दो तीन चार और पाँच पॉपुलर पोस्ट जो है हमारा दिख रहा है, ठीक है। और बाकी जो है हम करेंगे क्या इसमें कि यहाँ पे जो है हमारा पोस्ट जो दिखता है ना, कितना दिखता है रिसेंट पोस्ट में, तो यहाँ पे एक है, दो है, उसके बाद नीचे तीन, यहाँ पे चार, ठीक है। तो रिसेंट पोस्ट में जो है हमारा जो दिख रहा है वो क्या है कि चार ही दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये लगा के जो है पाँच दिख रहा है। तो, तो बाकी अब हम करेंगे क्या इसमें कि नीचे की ओर जो है आएंगे और यहाँ पे जो है कैटेगरी जो है लगाना है और उसके बाद जो है रिसेंट इन फैशन को हटा के यहाँ पे जो है हमें करना क्या है कि कॉन्टैक्ट फॉर्म को लगाना है। तो इसके लिए जो है हमें करना क्या होगा कि लेआउट पे जाना होगा और लेआउट पे जाने के बाद जो है नीचे आपको आना है यहाँ, ठीक है।
नीचे, तो नीचे जो है ये है और यहाँ पे जो है कैटेगरी है, ठीक है। और यहाँ पे तीन जो है रिसेंट पोस्ट दिखता है, इसे रहने देना है। यहाँ पे जो है कैटेगरी है, तो कैटेगरी पे हमें क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि ऑल लेवल पे हमें क्लिक कर देना है, यहाँ पे ऑल लेवल पे। तो उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे क्लिक कर देना है सेव पे। तो ये जो है सेव हो चुका है। बाकी मैं इसमें एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, वो चीज़ मैं आपको बता दूँगा बाद में। तो यहाँ पे अभी सबसे पहले देख लेते हैं रिफ्रेश करके कि ये हुआ है कि नहीं हुआ है। मगर इससे पहले भी हम एक चीज़ और भी देख लेते हैं नीचे कि यहाँ पे जो है सेक्शन राइट है, ठीक है। तो सेक्शन राइट में जो है हमें करना क्या है कि कॉन्टैक्ट फॉर्म जो होता है ना, उसे हमें लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एक पेंसिल के आई पे आइकॉन पे क्लिक करके यहाँ पे जो है इस प्रकार का पेज ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है इसको रिमूव कर देना है। तो चलिए यहाँ पे जो है रिमूव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम करेंगे क्या, ओके पे क्लिक कर देंगे। तो रिमूव करने के बाद जो है हम करेंगे क्या कि यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड ए गैजेट्स भी, ठीक है, ऐड ए गैजेट पे। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज अब आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है कि इसको नीचे की ओर लाना है यहाँ, और नीचे की ओर लाने के बाद जो है आपको खोजना है कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सा है कॉन्टैक्ट फॉर्म। तो यहाँ पे जो है ये वाला है कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो, तो करना क्या है कि यहाँ प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है और उसके और उसके बाद यहाँ पे जो है मेन चीज़ देखो, यहाँ पे टिक होना चाहिए। अगर यहाँ पे टिक करते हो तो ये जो है शो होगा कॉन्टैक्ट फॉर्म, या नहीं इस पे टिक करोगे तो कॉन्टैक्ट फॉर्म शो नहीं होगा। तो यहाँ पे जो है शो करने के लिए टिक करके आपको रखना है और उसके बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद ये जो है कॉन्टैक्ट फॉर्म यहाँ आ चुका है, ठीक है। तो एक बार जो है हम थीम को फिर से ओपन करेंगे और लगभग हमें लग रहा है कि सभी जो है कस्टमाइज इसमें हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए मैं अब आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या कस्टमाइज या क्या-क्या कस्टमाइज इसमें हुआ है। तो इसको करेंगे हम पहले रिफ्रेश, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जो है आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो है आ चुका है कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है। ये वाला जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो कि रिसेंट पोस्ट उस और उसके बाद जो है यहाँ पे कैटेगरी और उसके बाद यहाँ कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुका है, जो कि मैं अभी आपको मोबाइल के अंदर में भी दिखाने वाला हूँ। अब इसमें जो है करना क्या है कि ये जो तीन जो आप देख रहे हो अर्निंग ऐप और उसके बाद Youtube टिप्स और उसके बाद Blogger टिप्स, तो इसके अंदर जो है कैटेगरी है। तो ये जो है कैटेगरी है, ठीक है। तो इसके अंदर हम जो है लिंक अभी सेट करेंगे। तो लिंक जो है सेट करने के लिए हमें जो है करना क्या होगा कि नीचे की ओर आना होगा और, और जो है हमें यहाँ पे करना क्या होगा, सबसे पहले अर्निंग ऐप पे क्लिक कर देना होगा। ये जो <clears throat> ये जो आप कैटेगरी देख रहे हो ना, अफिलिएट मार्केटिंग, ब्लॉगिंग टिप्स, ठीक है, ये सारे कैटेगरी है। तो यहाँ पे तुम जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेनू में जो है यहाँ पे आप छः सात कैटेगरी आप रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने जो है तीन ही रखा है। तो इसमें जो है फ़िलहाल मैं तीने में जो है आपको लिंक सेट करके आपको बताऊंगा। तो चलिए नीचे की ओर चलते हैं।
तो नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है अर्निंग ऐप पे क्लिक कर देना है। अर्निंग ऐप पे क्लिक करते ही यहाँ पे अर्निंग ऐप से रिलेटेड जितना भी वीडियो होगा वो सारा आ जाएगा। तो इसे जो है हमें करना क्या है कि ये वाला ऊपर वाला लिंक है, इसे कॉपी करना है पूरे को। तो चलिए कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद जो है हमें लेआउट पे जाना है, ठीक है। लेआउट पे आने के बाद जो है यहाँ पे जो मेन मेनू है इस पे हमें क्लिक कर देना है पेंसिल के आइकॉन पे। पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे हमें ऐड करना है इस लिंक को जिसको हमने कॉपी किया अर्निंग ऐप में, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद ये जो हैज है इसको हम डिलीट करेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे जिस लिंक को हमने कॉपी किया और यहाँ पे हम सेव कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हम यहाँ पे एक बार और सेव कर देंगे और फिर से जो है हम थीम पे जाएंगे। थीम पे आने के बाद जो है फिर नीचे की ओर आएंगे। नीचे की ओर आने के बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे जो है Youtube टिप्स, Youtube टिप्स पे हमें क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे Youtube टिप्स पे। तो Youtube टिप्स से रिलेटेड जितना भी वीडियो होगा वो सारा आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे करता क्या हूँ कि लिंक को कॉपी करता हूँ, इस पूरे लिंक को कॉपी करने के बाद जो है हमें फिर से जाना है लेआउट पे और लेआउट पे आने के बाद जो है हमें करना क्या है, फिर से मेनू पे आना है और उसके बाद जो है यहाँ फिर पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि हमें Youtube टिप्स जो है इस पे लिंक सेट करना है जिसको हमने कॉपी किया है। तो चलिए मैं यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देता हूँ। ऐड पे क्लिक करने के बाद ये जो है हैज है इसको हम डिलीट कर देंगे और उसके बाद जो है हमने जो लिंक कॉपी किया उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे और फिर से एक बार जो है हम यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे।
क्लिक करने के बाद फिर से जो है हम थीम को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद जो है फिर हम नीचे की ओर आएंगे तो एक और बच चुका है, ठीक है, जिसे हम ब्लॉगर टिप्स कहते हैं। तो यहाँ पे जो है ये ब्लॉगिंग टिप्स है, तो इस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे होता क्या है कि ब्लॉगिंग टिप्स से रिलेटेड जितना भी पोस्ट होगा वो सारा आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि इस लिंक को कॉपी करना है पूरे को, और उसके बाद जो है हमें फिर लेआउट पे जाना है। और लेआउट पे जाने के बाद फिर से जो है हमें मेनू ओपन करना है, यहाँ लिंक, तो ये जो है ओपन हो जाता है। अब उसके बाद जो है यहाँ पे ब्लॉगर टिप्स जो है उसी पे हमें लिंक को सेट करना है। तो यहाँ पे ऐड पे हमें क्लिक कर देना होगा। ऐड पे क्लिक करने के बाद ये जो हैज है इसको हमें डिलीट कर देना है और उसके बाद यहाँ पे लिंक पेस्ट कर देना है, ठीक। तो उसके बाद जो है ये पेस्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे सेव कर देना है और उसके बाद जो है यहाँ पे सेव पे फिर क्लिक कर देना है। तो ये जो है हमारा क्या होता है कि तीनों लिंक जो है सेट हो जाता है इसमें। तो चलिए एक बार जो है हम थीम को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो है इसे हम रिफ्रेश कर लेते हैं। तो ये जो है रिफ्रेश हो चुका है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी यूज़र आएगा आपके वेबसाइट पे तो होता क्या है कि अर्निंग ऐप पे जो यहाँ क्लिक करेगा कोई भी, तो अर्निंग ऐप से रिलेटेड जितना भी पोस्ट होगा उसके सामने वो सारा पोस्ट आ जाएगा। अगर Youtube पे क्लिक करेगा Youtube टिप्स पे, तो Youtube से रिलेटेड जितना भी पोस्ट होगा वो सारा पोस्ट आ जाएगा। यहाँ पे उसी प्रकार से ब्लॉगर टिप्स है, तो आप समझ गए होंगे। बाकी यहाँ पे सर्च का आइकॉन है, सर्च करेगा तो भी आएगा। बाकी मैं अब आपको बता देता हूँ कि इसमें करना क्या है। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो कि नीचे की ओर जो है ये सोशल पुलिंग है, ठीक है। तो सोशल पुलिंग में जो है आपको करना क्या है कि यहाँ पे लिंक सेट करना है, ताकि आपके वेबसाइट पे कोई भी आएगा तो Twitter पे यहाँ पे क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट जाके आपके Twitter को फॉलो कर पाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे Facebook का लिंक देना है तो लिंक यहाँ पे Facebook पे क्लिक करेगा तो वो जो है आपके Facebook को फॉलो कर पाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे Instagram है, ठीक है। तो चलिए मैं इसमें लिंक कैसे सेट करूँगा, तो इसके लिए जो है हमें करना क्या होगा कि अपने नोट को ओपन करना होगा। जैसे कि नोटबुक होता है, तो अगर आपने वहाँ पे पहले से पेस्ट करके रखा है तो वहाँ से कॉपी करके आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो चलिए मैं अपना नोट ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है हमारा नोट ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद जो है यहाँ पे करना क्या है कि इस पे हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है हमें करना क्या है कि नीचे की ओर आना है।
नीचे की ओर आने के बाद जो है यहाँ हम जो है लिंक को रखे हुए हैं। अपने जितना भी हमारे जितना भी सोशल मीडिया लिंक है उस सभी लिंक को मैं यहाँ पे रख रखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे क्या कि नीचे की ओर जो है आपको दिख रहा है ये Twitter का लिंक है, तो इसको जो है हम कॉपी करेंगे, ठीक। कॉपी करने के बाद जो है हम करेंगे क्या कि लेआउट पे जाएंगे। लेआउट पे आने के बाद जो है यहाँ पे हमें करना क्या है कि यहाँ जो है सोशल पुलिंग पे आना है, ठीक। सोशल पुलिंग पे आने के बाद जो है हमें करना क्या है कि इस पेज को ओपन करना है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले Twitter है, तो Twitter पे हमें क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड पे, और ऐड पे क्लिक करने के बाद जो है इसे हमें कर देना है हैज को डिलीट, और उसके बाद जो है यहाँ पे उस लिंक को पेस्ट कर देना है, ठीक। तो ये जो है पेस्ट हो गया। अब यहाँ पे सेव कर देंगे और सेव करने के बाद नीचे की ओर जो है इसे भी हम सेव कर देंगे, तो ये जो है सेव हो जाएगा। बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक जगह पे और भी जो है आपको सोशल मीडिया का लिंक जो है सेट करना होता है। तो आपको जो है यहाँ पे आप जो देख रहे हो ऊपर में, इस पे भी आपको सेट करना होता है, और उसके बाद जो है नीचे की ओर यहाँ पे सोशल पुलिंग में भी आपको सेट करना होता है। तो यहाँ पे आपको सेट करने के लिए करना क्या होगा कि आपको लेआउट पे जाना होगा, और लेआउट पे जाने के बाद जो है यहाँ पे दिख जाएगा आपको सोशल टॉप, ठीक है। तो सोशल टॉप पे आप क्लिक करना है और यहाँ पे जो है फिर से आपको दिख जाएगा यहाँ पे भी Twitter, ठीक है। तो जो लिंक हमने कॉपी किया उसी लिंक को यहाँ पे फिर से एडिट पे क्लिक करके और उस लिंक को कॉपी कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फ़िलहाल सारा लिंक जो है मैं पहले ही से यहाँ पे सेव कर रखा हूँ। तो चलिए ये जो है सेम टू सेम ठीक ही ठाक है, तो इसको मैं रहने देता हूँ। बाकी यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या कि सिर्फ जो है ये जो सोशल पुलिंग है, ठीक है, सोशल पुलिंग यहाँ नीचे ये वाला, इसी पे हम सिर्फ लिंक सेट करेंगे। बाकी जो है ऊपर में क्या है कि मैं पहले ही से लिंक सेट कर रखा हूँ। तो चलिए अब जो है करना क्या है हमें कि फिर से जो है नोट को ओपन करना है, और नोट को ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे हमें करना क्या है कि Facebook का लिंक जो है कॉपी करना है। तो इसे जो है हम कॉपी कर लेते हैं, और कॉपी करने के बाद जो है हमें फिर से लेआउट पे जाना है, और लेआउट पे जाने के बाद जो है हमें साइड बार में जो है सोशल पुलिंग मिलेगा, ठीक है, सोशल पुलिंग। तो यहाँ पे जो है आपको दिख जाता है ये वाला सोशल पुलिंग। तो सोशल पुलिंग पे जो है हमें क्लिक करना है, और उसके बाद जो है हमें करना क्या है कि यहाँ पे जो हमने Facebook का लिंक कॉपी किया है उसे हम ऐड पे क्लिक करके और यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये जो पहले से जो है इसको हम डिलीट करेंगे, क्योंकि ये हमारा कोई काम का नहीं है, तो इसको डिलीट कर देंगे और यहाँ पे अपना जो है Facebook का लिंक पेस्ट करेंगे। तो ये जो है पेस्ट हो चुका है। अब यहाँ पे नीचे की ओर जो है हमें सेव कर देना है।
तो ये जो है सेव हो चुका है, ठीक है। तो मैं अभी तक Twitter और Facebook का लिंक जो है मैं इसमें पेस्ट किया हूँ। अब जो है मुझे करना क्या है कि फिर से नोट को ओपन करना है और नोट को ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे Instagram का जो है लिंक हमें कॉपी करना है। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि इस Instagram के लिंक को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद जो है हम फिर से जाएंगे लेआउट पे। लेआउट पे आने के बाद जो है यहाँ पे सोशल पुलिंग जो है इस पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद जो है नीचे Instagram है, Instagram पे जो है हमें लिंक को सेट करना है। तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना होगा। ऐड पे क्लिक करने के बाद जो है हमें करना क्या होगा कि यहाँ पे जो है लिंक सेट करना होगा। तो इस हैज को हमें डिलीट करना होगा और यहाँ पे हमें पेस्ट कर देना होगा। और उसके बाद यहाँ पे करना होगा सेव, और सेव करने के बाद फिर यहाँ पे एक बार सेव इस पर भी क्लिक कर देना होगा। तो ये जो है हो जाता है सेव, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा एक चीज़ और कि आपको जो है करना क्या है कि देखिए यहाँ पे जो है एक पिंटरी का जो लिंक होता है, पिंटरी, ये वाला जो पिंटरी है, तो पिंटरी का अगर आपका अकाउंट बना हुआ है तो आप अपने प्रोफाइल का लिंक जो है यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो, ठीक है, जैसे कि मैंने किया है उसी प्रकार से। तो यहाँ पे जो है बाकी सारा जो है कस्टमाइज हो जाता है। तो यहाँ पे जो है इसी प्रकार से जो है कस्टमाइज किया जाता है, बाकी इसमें कोई ये बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पे ले जाके कि कैसा ये थीम जो है दिखता है मोबाइल के अंदर।
तो जैसे कि अभी आप देख रहे हो कि मैं जो है अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका हूँ। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि व्यू योर ब्लॉग पे क्लिक करेंगे और थीम को देखेंगे अपने मोबाइल में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक होने के बाद ये जो है ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे साइड बार में अगर कोई क्लिक करता है तीन लाइन पे, तो यहाँ पे जो है आता है, इसे लेबल बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे छः सात लेबल आप दे सकते हो, ठीक है। तो कैसे देना है वो चीज़ मैं आपको बता ही दिया हूँ। बस बस मैं आपको यहाँ ये बता रहा हूँ कि इसमें कस्टमाइज हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर कट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो है सारा सोशल जो है अकाउंट का लिंक जो है यहाँ पे सेट हो चुका है, Facebook का, Twitter का और Instagram का, ठीक है। बाकी पिंटरी का नहीं सेट हुआ है तो कोई बात नहीं, बाद में सेट कर लेंगे। और वैसे ही सेट किया जाता है जैसे हम यहाँ पे Facebook का, Twitter का, Instagram का सेट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये रिसेंट पोस्ट है। तो जैसे कि आपको Youtube पे भी रिसेंट पोस्ट दिख जाता है अगर आप किसी के चैनल को ओपन करते हो तो, ठीक है। तो रिसेंट पोस्ट इसी तरीके से दिख जाता है। उसके बाद जो है नीचे की ओर आना है आपको, तो यहाँ पे जो है जितना चाहो उतना पोस्ट आप दिखा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दिख जाता है। बाकी उसके बाद जो है अगर आपके वेबसाइट पे कोई भी आता है तो यहाँ पे ईमेल डाल के इसे Subscribe कर सकता है। उसके बाद अगर आपके वेबसाइट पे अगर कोई आता है तो यहाँ पे क्लिक करके आपके सोशल अकाउंट को फॉलो कर सकता है, Twitter को, Facebook को, Instagram को और पिंटरी को, ठीक है। उसके बाद नीचे जो है पॉपुलर पोस्ट दिख जाता है, ठीक है।
और उसके बाद जो है नीचे फिर रिसेंट पोस्ट रिसेंट पोस्ट दिख जाता है। और उसके बाद जो है नीचे फिर आपके जो है वेबसाइट के कैटेगरी दिख जाता है, ठीक है। और उसके बाद जो कॉन्टैक्ट फॉर्म है, बाकी उसके बाद कुछ भी नहीं है। तो इसमें हमने सारा कस्टमाइज कर दिया है, ठीक है। कैटेगरी होता क्या है कि कुछ करने के लिए ना आपको जो है एक कैटेगरी सेलेक्ट करना होता है, या नहीं तो आपको चार पांच कैटेगरी सेलेक्ट करना होता है जिसके ऊपर आपको चलाना है अपने वेबसाइट को, तो कैटेगरी उसे बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बाकी अब मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इसमें जो है लोगो लगाना है, ठीक है, अपने वेबसाइट का नाम लिख के। तो जैसे कि मेरा रिसर्च टेक न्यूज़ है तो उस नाम का जो है मैं क्या करूँगा कि एक लोगो बनाऊंगा और यहाँ पे जो लिखा हुआ है सेंस, ठीक है, इसको हटा के अपने रिसर्च टेक न्यूज़ का जो है लोगो लगाऊंगा, ठीक है। तो वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। बाकी यहाँ पे कैसे आपको एडसेंस को इसमें लिंक करना है अपने वेबसाइट में, वो भी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे जो है इतना ये कस्टमाइज हो जाता है। तो बाकी अगर आपने अभी अपने ब्लॉग पे थीम अपलोड नहीं किया है ये वाला, तो जाइए एक वीडियो का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और उसमें बताया है मैंने कि कैसे जो है थीम डाउनलोड किया जाता है और कैसे ब्लॉग पे और कैसे Blogger पे अपलोड किया जाता है, ठीक है। तो जाइए, बाकी बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को Like कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को Subscribe कर लेना। Subscribe करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।